गल पंजाब्दी टीवी देख रही सासेंगर जी आप जीता बहुत बहुत स्वागत है मैं गुर्मित सिंग खालसा प्रोग्राम लेके हाज रहां बाबा बोलेया वहे गुर्जी का खालसा वहे गुर्जी की फते किसे पिंड दी कटना है कि एक बंदा किसे प्यानक बिमारी दा पन्ने होया सी पाव बिमारी तो फूरी तरह गरस्थसे पिंड वीच उसनों कोई भी उच्दा किश्दा नहीं सी तरस खाके कोई पिंडवा सी उसनों थोड़ी बहुत रोटी दे जानदा सी पर उस दा इलाज कोई भी करौनों ते आ गए सी क्योंकि पिंडवा नों पता सी कि ए बिमारी नाम राद है ला इलाज है एक दिन एक मुस्लिम फकीर अल्ला दी रमज विच उत्थों लंगया जा रहा है उसने देखिया कि एक बिमार आदमी जो की एक दरख़त देनाल बैटा है उस दे शरीद लिच्चों बहुत बब्बू आ रही है ते बहुत सारी मक्यां उसनों तंग परशान कर रही है एक देखिए उस मुस्लिम फकीर ने अपने कुछ चेले बुलाए ते उसनों बिमार आदमी ने चुखके अपने टिकाने ते लाए ते टिकाने ते ले जान मगरों उस मुस्लिम फकीर ने उस बिमार आदमी ने इज़र दिती उन्हों उदा इलाज शुरू किता उन्हों खा कुछ दिना बाद ही ओ विमार आदमी ठीक होना शुरू सुगया ते होड़ी होड़ी बिल्कुल ठीक होंदा होया एक दिन पूरा तंद्रुस्तुर गया मुस्लिम फकीर दे टिकाने ते कुछ समा रहन तो बाद ओ अपने पिंड बास्यान दे आया पिंड वाले बहुत हरान होये और कहन लगे भी सनुता उमीद नहीं सी कि तुछ जावेगा यह सब कुछ होया कि विमार आदमी ने अपनी सारी कथा पिंड वाले नों सुनाई कि किस इस तरह इस मुस्लिम फकीर ने में इजब मान दिता अपने कर रख्या है सो किनी वड़ी उस केंदा मेरे लिए एक मेरी प्राप्ति है कि मेरी उनने हमदर्दी की ती सारी गल पिंड वाले अगे उसने खुल गया होती है पिंड दा मुकिया खुश होन दी पजाए अखा पा कि तुँ अपना पिता पुर्खी तरम त्याग के एक मुस्लमा दे कर रहे हैं उस विड़े जो भीमारी तो ठीक होया वे किसी ओ कैन लगा कि मैंनू यह नहीं पता कि मैं केड़ा तरम फड़ेया है ते केड़ा तरम छड़ेया है पर मैंनू एनना कू जरूर पता लग चुक स्वादी वर्तों करन्दा नात तरम है तरम दी राते तुरया तरम खंड़ दा पंदी हुंदा जिवे जिवे मनुक तरम खंड़े विच्छन दा यतन करता है तिवे तिवे उसनों एक ज्ञान होंदा है कि मैं इस दुनिया दा आम जहावासी नहीं हां स्वगो इस सारी धेवाद्य विच उरुज्य होया ग्यान खन्ड़ा पधी बन जागे अज़दा विचार दूज रुज्य खन्ड़फ पाव य्ञान ख्ंड़ केहीं अदारद है सिबानी जब जी साहिश्य जब निसान विच तरम खन्ड ये उप्रंस प्रंथ सक्षान गई है असी अपनी मत रुपी तर्ती विच अपने फर्ज दी पैचान की ती ते ज्ञान आया कि दुनिया बहुत विशाल है इसनों सुचज्या बणाउन लेई असी अपना वत्त वद योगदान पाना है ज्ञान खंड दी विशालता नूं समझन लेई जप बाने दी पैंती भी पौडी नूं भीचार करनदी ज़ुरूर्थ है भी हुज के तरहम खंड का एहो तरम ज्यान खंड का आखो करम है ऑनन पानी भैसांतर केठेब कान महेश केठे बहर में गब काड़त कडियी है रूप रंक भीष क्या अगनियाने कई क्रिष्ञ ने ते कई शिव ने , kई 便 ब्रह्मे पैदा कीते झारे ले जिना दे कई रूप्न वेस अकाल पुरुख्दी कुद्रत विच बयंत तर्थीय न्यकित्श की अधे ते उना दे उपदेश ने, बेयंत इंदर देवते, बेयंत चंदरमा, बेयंत सूरज, बेयंत पवन चक्कर ने, बेयंत सिद्ध ने, बेयंत बुद्ध ने, बेयंत अवतार ने, बेयंत नाथ ने, अते बेयंत देवियां दे पहरावे ने अकाल पुलकुती रचना विच बेंत देवते अते धेंत ने, बेंत मुनी ने, बेंत प्रकार दे रतन, पाव रतना दे समुंदर ने, जीव रचना दियां बेंत खाणियां पाव बेंत प्रकार ने, जीवान दियां बूलियां चार नहीं, सोगो बेंत बाणियां ने, बेंत पात्षा ते राजे ने मुनुखा दे मनवनों लाए जानवाले बेंत प्रकार दे त्यान ने बेंत सेवक ने गुरुनानक पात्षा जी फर्मों देने की किसे दे अंत दावी अंत नहीं पाया जा सकता प्रफेसर साहिब सिंग जी ने इस पॉड़ी नों विचार कर देया लिखे आया कि प्रबूदी महरनाल मनुख सदारंग हालत तो उठके प्रबूनाल एक मिक रूप हो जानदा है सब तो पहला मनुख को दुनिया दे विशे विकारां वर्लों ठक हार के आतमावाल चाती मारता है ते ए सोचदा है कि मेरे जीवन दा की मनुरत है मैं संसार ते क्यों आया है आकर मेरा फर्ज की है इस अवस्था विच मनुख ए विचारदा है कि इस तर्थी उत्ते जीव तरम कमौन्डी आये आये अकाल पुर्ख दे दर ते जीवां दे अपों आपने कीते करमा उनसार नवेडा हुनता है जिना तेक अकाल पुर्ख दी बक्षी सुन दी है ओही उस दी हजूरी विच सोग देने दुनिया भी आदर जा निरादर इत्थे कोई मुल नी रखता आदर वाड़े ओही ने जो अकाल पुर्ख दे दार्थे परवान हुन जिवे जिवे मनुक दी सुर्ती एहो जहे ख्याल विच जुड़दी है तिमे तिमे उदे अंदरों स्वारस दी गंड खुल दी जांदी है जो मनुक पहला पदार्थ विच बस्ट रहन करके अपने आपनों जह अपने परवार मुं आपना जानदा सी पावतरजी देनदा सी ते उना तो परा उना तो अगे होर्ग किस से विचार विच नहीं सी पैन्दा ओही उन अपने तरम दी समझ पैन्दे आपनी वाक्पियत बदान लग जान्दा है मांसिक बोध ते विचार दे बल नाल अकाल पुरुखती बेयंत कुद्र दा नक्षा अगे लिओन लग पेंदा है ग्यान दी हनेरी आजादी है जिस दे अगे सब परम वैम उड़ जाद जिवें जिवें अंदर खोज बदी है तिमें तिमें आत्मक अनंद भद्दा है जो पहला दुनियावी मयादे पदार्थ विच नहीं सिलिदा है आत्मक पेंड़े विच इस अवस्थादा नाम ग्यान खंड है तरती रूपी मत जदों अपने फर्ज दी पैचान कर दी हैता इस मत नूँ एक ग्यान आ जानदा है कि चल रही हवा इते सारे संसार दी सेवा निवा रही है फिर मैंनों भी हवावा हर वेड़े एक शांज हरे कनल सांज वदा के चलन दे यतन करने चाहिए मैंनों भी सेवा दे विच पागीदार होना चाहिए क्योंकि मैंनों ग्यान आघे पाणी जेडा भी पिन्दा है उस दी प्यास अजेहा उद्दम करां स्याने लोगतां प्यासियाली प्याउदा परबंद भी करते हैं आग दे सेख नाल कार खाने चाल देने लंगर परक देने तो लोग का अंदी ठंड भी दूर किती जांदी है आग एक उद्दम है जिस्तों बिना ए प्रकिर्ति संभ भी नहीं है गुरू जी इत्थे उना दी कोई प्रोड़ता नहीं कर रहे हैं सुगों इना पुरातन नामा मिच्चों नमा पाव पाके कुझ करंद सुनु यहां दे रहे हैं जिमें पगवान कृशन जी ने कंच सुनू मौद्दे काट उता रहे हैं ते उगर सेनू राजगदी दिती है इसे तरीके असीवी ज्ञान दी किरपान ना विकार रूपी कंसनू मत विच्चों बाहर कड़के सहज देतारनी होन दा अब्यास करन दा यतन करिये हैं हिंदू मिथ्यास विच्च शिव नो मौद्दा देवता मन्या गया है जदकी सिक्की सिदान अनुसार एना देवी देवता दे हद कुछ भी नहीं है इथे ए पाव लेना दा यतन करना है कि अंदरले विकार नो मौद्दे काट उतारना है गुण पैदा करना है केते पवन पानी वे संतर केते कान महेंज हिंदू लोक मिथ्यासिक कहाणिया नुसार ब्रमा जीदा रोल श्रिष्टी दी सिर्जना वज्जों लेंदी है जो तरक तों बिलकुल परे है ते ना ही इस विचारना साड़ों कुई वास्ता है पर असी तरम दी पिशान करके जा अपने फर्जनु मद्य होया ज्यान दुवारा चंगे आचरन दी सिर्जना करनी है कर सकते हैं केते बर में काड़त करिए जिस तरह कोई विद्यार्थी विद्या दे मंदर पाव स्कूल विच जाके अपनी पड़ाई करता है उस पड़ाई नाल जो कुछ उस अंदर पुंगर दा है वो विद्यार्थी दा किरदार होंदा है विद्यार्थी दे गुण होंदे ने पड़ाई दी तपस्या नाल ही विद्यार्थी नो ग्यान होंदा है असल विच ए विद्यार्थी दी अपनी काड़त है हुण जो तो विद्यार्थी अपना फर्ज समझ के तर्म खंडदा राही बणके किसे उच्छ सिख्या दी विद्या हासल कर लवेगा ते उधों विद्यार्थी अपने फर्ज दी पहचान ते ज्ञान दी प्राप्ती कार्ण उस दे अंदरली काड़त कड़ी जावेगी ते फ तक रूपरण साड़े नित परती वर्तों विहार विच परगठ होना है रूपरण के वेश हो जमें जमें ग्यान दी प्राप्ती हुंदी है तिमें तिमें हर गुन दी अपनी तर्ति पाव मत दा अकार पाव घ्यान विशाल हुनगा जाएक है कि यसे संतोख बिज आ जाव जे प्यार दा बीज बिजय जावेगा ते नफरत वर्गी बिमारी खत्म हो जावेगी। जे तीरजदी तर्ती तियार करांगे ता सडकती तुर कटनावा तो बच्या जा सकता है। केतियां करम फूमी ज्यान खंड दे वासी होन करके अंदर लियां तर्तियां दे अकास प्रती डूंगी ते रहनुमाई करदी जानकरी मिल दी है। मनुकी श्रीर पत्तियां दे टकन तो शुरू होके अज बहुत कीमती कपड़या नू पहन रहा है। अकास विच पुडणा इसने सिख्या है। दिन बदिन तरक्की नू सर करी जा रहा है। इस सारा कुछ दिमाग दी सही वर्तों करंदा ही नतीजा है। मेर केते। ज्यान दी वर्तों नाल दिमाग दी विशालता परकट हुण दी है। इजी स्थिर्ता पाव ठहराव दा रूप तारन कर दी है। केते तूप देश विज्यानियां वन्नों तूप एक था तो दूजी था ते पहुंचाओं ली दिशा निर्दारत कर ली वर्तिया गया। असी ग्यान नाल स्थिर्ता दी दिशा निर्दारत भी कर सकते हैं। इंदर दा प्रतीक बर्साथ, चन्द दा प्रतीक शांती ते खुशी ते सूरज दा प्रतीक तेज ग्यान है। इना गुणा नू अंदर ले विहारिक जीवन दी विशालता प्रती प्रगट करना है केते इंद चंद सुर केते सो मंडल दे अलग-अलग सोड़ां अर्थां विच्छों इत्थे संसार अर्थ लेया गया है पाव ग्यान आउन नाल एक बेगमपुरा एक एस नगर दे इक मन दी एक फुर्णा है एक मन दा एकसुपना है जोकी पगत रवदास्वलो लेया गया सीगा जिसमिश्वी सब कुछ मिलेगा खानों खाना मिलेगा फिरनों जगा मिलेगी सो उत्थे पैद्पावनी होएगा तो उस बेच्टे बेगमपुरा जो फुर्णा जो उन्हावलों ब्यान किता गया गुर्बाने वीची सुख केते मंडल देश शेहर दी स्थापना हो गलता जिस तरह किसे बच्चे ने मेनत नाल पढ़ाई करके वकालदी डिग्री लई उसदि सिद्धा है पाप उसने तपस्या करके उनुस सिद्ध कीता है उसने प्रापत किता है एई सिद्धा उस ते बहुत ज्ञान दी ज्ञान त्थी विच्ट तबदीर हो जाने ही कई बारी लोग डिग्रियां मुल भी लेने ने पर मुल लईयां डिग्रियां विच्छ क्वालिटी पाव गुण बता नहीं हो डिग्री दी सिधता ते बच्चे विचकार ग्यान दा ना बुद्ध है के ते सिध बुद्ध है नाथ पाव स्वामी शुब गुणादा स्वामी बनना नाथ केते केते देवी वेज ग्यान रहीं जित्थे देवी गुणादी प्राप्ती हुंदी है उत्थे अंदर छुपी बैटी राक्ष बित्ती बारे वी जानकारी बुद्धी है केते देव दानुद्ध महान कोश्विच मुनी दे अर्थने जो व्यकुल ना होगे पाव ओ अजी ही अवस्ता होंदी है जिस विच एक ठैराव होंदा है जैगासा जागन नाल अंदर ले विचार विच टिका होंदा है समुंदर विचों कीमती वस्तुवां ओही कर सकता है जिसनों समुंदर समंदी पूरी जानकारी होगे एसे तरीके गुरु ज्यान दि समझ पैंदी पैंदया ही मत रुपी तरती विच लुके शुब गुण समझन आन लगता है मुन केते केते रतन समुंदी एक मुनुक दे मन विच किन्ने ख्याल जर्म लेंदेने जो खाणिया पाव जीवां दे केतर नाल समंद रख देने जो बिभेक बिर्ती वाले ख्याल ता इनने परबल हुंदेने की जेड़े बादशा शाहिंचा वांग पाव शानुशो को जीवन पतीद कर देने छोटे सहब जादे यांदी शहीदी विडे दिवान सुच्चा नन दे ख्याल विकाव मालवांग पूँच हिलोंदे दिस देने जदोंकी मलेर कोटला दा शेर महबबत अजाद रियासत दा मालक होन देना ते अजाद बादशा वाले ख्याल दे रहा है केतियां खाणी केतियां बाणी केते पाहात अने जिन्द है तो साड़े मानविची जो फुरने जनम लेरे वे ओ खाणियां वांगने ते उनादे सुबाव विच्चो प्रकट होना बाणियां भी चाउदा है ग्यान आउन नाल अंदर तजर्बा जनम लेंदा है ते अंदर ले शुब गुणा नाल सांज पेंदी है जे ग्यान अधूरा होवेगा ते विकार वाली बोली बोलेगा चंगे ख्याल ते मंदे ख्याल हर वेड़े इंसानी श्रीर विच इंसानी दिमाग विच इंसानी आत्मा विच जनम नम देना जे संपूरन गुरु गुर्ण साहिव जी दा एक शब्द विच पैगाम देना होए ते किया जा सकता है कि असी सच्चारा मनुख बनना है जो कि जब बानी दे अरंब विच आ गया है फिर किसी वी पोड़ी नूँ समझना होए तां पोड़ी दी अखीर ली तुक नूँ त्यान विच ले आया के असी उस पोड़ी दे तुक नूँ समसक्ते इसे तरह ही ज्यान खंड वाली पोड़ी दे अखीर विच आई तुक दे जरा कूपाव अथ नूँ समझा जावे तां अजीहे गल नाल समझ पैसक्ती है पूरी पोड़ी समझ पैसक्ती है कि गल सुर्ती ते सेवक दी किती गई है जेडा सेवक वी ते आन नाल गुरु ज्यान नूँ लेंदा यतन करता है उसनू जि गुणा दीवी जानकारी मिल दी है इस दी ब्यंतता ता अंत नहीं पाया जा सकता है केतिया सुर्त सेवक केते नानक अंत ना अंत जिवें जिवें सुर्ती लाके कम करोगे तिमें तिमें मनुख्दे ज्यान विच वाद्दा होगेगा सासंग जी जे सानू अंदरली करम उमी रूपी मत दी जानकारी मिल जाये ता साथे फुर्नया विच सार्थकता आ सकती है मुल्क दे कनून दा ज्यान आ जाये ता मनुख किसे नाल तका नहीं करेगा सास नू शगिर्द उस्ताद क्लर्क जज्ज मंतरी ते अफसर शाहिन जो दो अपना तरम ने बहुणदा ज्यान आ गया ते रब दी इस उद्रत विच स्वर्ग ही स्वर्ग होगेगा तरमी हुणदा असी सिर्फ बाहर ले ताल ते लेबल लगाया हुआ है याण दी कहट करके परा परा नाल सस नू नाल अज चगरा कर रही है। ज्यान दी सीमा निर्दार्त नहीं किति जा सकती ज्यान नित वदाया जा सकता है। ग्यान वास्ते ज्रूरी है कि मनुक सुर्थी नाल कम करन्दा यतन करें आत्मक सोची नाल रभी प्रवार्दी विशालता दिस्दी है मनुक की जनम दे फर्ज पाव तरंदी समझ प्या मनुक दा मन बड़ा विशाल हो जानदा है जो पहला एक टबर दे स्वार्थ विच भज्जा होया सी उसनों अपने जनम दे मनुरत पाव तरंदी समझ नाल एक ज्यान हो जानदा है कि बेंथ प्रभूदा पैदा कीता होया बेंथ जगत इस बेंथ वड़ा टबर है जिस विच बेंथ क्रिशन बेंथ विश्णू बेंथ ब्रह्मे बेंथ तर्थिया नहीं एक बेंथ ग्यान दी बरकत नाल उस मनुक दे मन अंदर जगत प्यार दी लहर चल के खुशी ही खु तो अजले ही सिर्फ नहीं जेक ते दास तो कोई गलती हो गई होगे जा कोई कमी रहे गी होगे ते बेंथ ये कि दास नो माफ कर देना आप जी सासंग तो आप जिनो माफ परन्द हाथ आप जी आप जिनो प्रोग्रम कैसा लग गया इस बारे अपने कमेंट्स सानू जरूर हुआ पाइन समोगए ना तरह पचिना जिना ने हम तक अपन्जाब्र टीवी चैनल सस्क्राइब किता बेंती योचानल सब्सक्राइब कर bilang क्यों आपने आइकन. क्युंस दके तुस्यलेटस्ट आप्डेर सब्सक्राइब देखते रहो गल मंजाब दी टीवी गल साधी ते साधी सारे आदी वाहे गुर्जी का खालसा वाहे गुर्जी की पत्राइब